तो यहाँ पे एक मिनिमम pension scheme लगा दी गई है कि भाई एटलीस्ट हो या ना हो, आपको मिनिमम दस हज़ार रुपए तो एज अ पेंशन के रूप में मिलेंगे ही मिलेंगे। सरकार के द्वारा एक नई pension scheme पूरे देश भर के अंदर लागू करी गई है। उस pension scheme का नाम है unified pension scheme, जो कि लागू होगी एक अप्रैल 2025 से। Department of expenditure union minister जो है, उनके द्वारा ऑफिशियल यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया है 24 अगस्त को। जो ये आपको पोर्टल दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे डेट भी लिखी हुई है 24 अगस्त को यहाँ पे ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया गया है कि हम जो है पूरे देश भर के अंदर 1 अप्रैल 2025 से unified pension scheme लागू करेंगे, जिससे कि पूरे देश भर में जितने भी गवर्नमेंट इंप्लॉइज हैं, इनको फ़ायदा पहुंचेगा। इवेल्युएट करा जाए तो लगभग 23 लाख गवर्नमेंट इंप्लॉइज हैं जो इस pension scheme के अंदर आएँगे और जिनको फ़ायदा पहुंचेगा। अब यहाँ पे पाँच मुद्दे की बातें हैं, लेकिन पाँच में से भी तीन सबसे ज़रूरी बातें हैं इस pension scheme के अंदर फॉर एजुकेशन पर्पस। और अगर आप सरकारी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, आपके लिए भी फ़ायदेमंद है, और एक एजुकेशन पर्पस के लिए भी आपके लिए फ़ायदेमंद है, और आप करंटली अगर सरकारी इंप्लॉय हो तो आपके लिए तो बहुत ही ज़्यादा ये फ़ायदेमंद पहुँचने वाली है। तो सबसे पहली बात अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एक एश्योर्ड पेंशन के नाम से एक फ्रेमवर्क जारी करा गया है इस पॉलिसी के अंदर। इसमें बोला गया है कि 50 परसेंट आपका एवरेज बेसिक पे का आपको दिया जाएगा पेंशन के रूप में। आपने जितने टाइम तक नौकरी करी है, सरकार के सरकारी नौकरी जितने टाइम तक करी है, तो लास्ट के 12 महीने तक जो आपका बेसिक पे था तो उसका 50 परसेंट आपको एज अ पेंशन के रूप में आफ्टर रिटायरमेंट दिया जाएगा। तो ये हम आपको गारंटी देते हैं। अब आपके दिमाग में कंफ्यूजन आ रही होगी कि भैया करंटली हमारे देश में कौन सी pension scheme लागू है। करंटली हमारे देश में new pension scheme के नाम से देश में लागू होती है, जो 2000 के अंदर लागू करी गई थी। बट उसमें एक प्रॉब्लम यह थी या एक लूप होल यह था कि एक एम्प्लॉय को अपनी क्लैरिटी नहीं थी कि एक्चुअल में कितना परसेंट मेरे को एज अ पेंशन के रूप में आफ्टर रिटायरमेंट अमाउंट दिया जाएगा। तो ये प्रॉब्लम को अपना डिलीट करने के लिए, ये परेशानी को हटाने के लिए यहाँ पर unified pension scheme लाई गई है और इसमें बोल दिया गया है कि जो आपका बेसिक पे था लास्ट आपके 12 महीने के अंदर अंदर, तो उसका 50 परसेंट पेंशन के रूप में आपको दिया जाएगा। एक ये फ़ायदेमंद वाली बात है। और इसके अंदर एक बात यह भी बोली है कि ये जो 50 परसेंट बेसिक पे लास्ट 12 महीने की जो मैं बात आपको बता रहा हूँ, ये उन एम्प्लॉइज के ऊपर लागू होती है जिन्होंने एटलीस्ट अपने 25 साल दिए हैं सरकार सरकारी नौकरी के ऊपर। पहली बात तो ये क्लियर हो जाती है। अब क्वेश्चन ये आता है कि अगर कोई व्यक्ति ने 25 साल से कम नौकरी करी है, सरकार को अपनी सर्विसेज दी है, तो उस केस में उसको उसका क्या होगा? तो इसमें यह बोल दिया गया है कि अगर आपने 25 साल से कम लेकिन मिनिमम 10 साल सरकार को दिए हैं, सरकारी नौकरी के अंदर अपनी सर्विसेज दी हैं, तो ऐसे केस में आपको जो पचास परसेंट का आपका हिसाब लगाया जाएगा तो उसके अंदर प्रोपोर्शनेट के बेसिस पे लगाया जाएगा कि प्रोपोर्शनेट के बेसिस पे कितना टाइम आपने दिया है, उसके बेसिस पे आपका पेंशन का परसेंटेज बेसिक पे से डिसाइड करा जाएगा। पहले तो बात यह आ जाती है एश्योर्ड पेंशन के तौर पे। दूसरी बात अगर हम करें एश्योर्ड फैमिली पेंशन, इसके मतलब यहाँ पे यह आता है कि फॉर एग्जांपल कि अगर कोई मिस हैपनिंग होती है, कि अगर कोई सरकारी कर्मचारी है, सरकारी इंप्लॉय है, गवर्नमेंट इंप्लॉय है और, और उसकी डेथ हो जाती है, कोई भी हैपनिंग मिस हैपनिंग की वजह से अगर वो उसकी डेथ हो जाती है तो ऐसे केस में उसके फैमिली मेंबर्स होंगे, तो उनके फैमिली मेंबर्स को जो पेंशन का अमाउंट है इमीडिएटली 60% दिया जाएगा। तो ये इसका एक सेकंड यहां पे फ्रेमवर्क रखा है, एश्योर्ड फैमिली पेंशन। तो मिनिमम 60% तो पेंशन का एम्प्लॉय अगर एम्प्लॉय की डेथ हो जाती है तो वो इमीडिएटली दिया जाएगा। ये अपना unified pension scheme लाने के बाद में एक फायदा पहुंचाने वाली बात रखी है। तीसरी यहां पे एक जरूरी बात यह है, एश्योर्ड मिनिमम पेंशन। तो यहां पे एक मिनिमम pension scheme लगा दी गई है कि भाई एटलीस्ट हो या ना हो आपको मिनिमम दस हजार रुपए तो एज अ पेंशन के रूप में मिलेंगे ही मिलेंगे, हर हाल में मिलेंगे ही मिलेंगे। तो यहां पे क्या लिखा है, एटलीस्ट दस हजार रुपए per month on superannuation after minimum दस साल ऑफ सर्विस। इसका मतलब यह है कि ये उन लोगों के लिए लागू है कि एटलीस्ट आपने दस साल अपने सरकारी नौकरी के सर्विस में दिए होंगे, तो हो या ना हो जो भी आपका अमाउंट बनता हो एटलीस्ट आपको दस हजार रुपए मिनिमम एक पेंशन का अमाउंट आफ्टर your retirement दिया जाएगा, हर हाल में दिया जाएगा। तो ये एक बहुत बढ़िया बात है जो सरकार के द्वारा unified pension scheme लागू करी गई है। इससे बहुत सारे जो सरकारी इंप्लॉइज हैं जिनके मन में इनसिक्योरिटी रहती है कि यार मेरा आ, सरकार फंड तो इकट्ठा कर रही है, पैसा तो इकट्ठा कर रही है, अब एक्चुअल में मैं जब रिटायर्ड होऊंगा तो मेरे को कितना अमाउंट मिलेगा, कितने परसेंटेज में अमाउंट मिलेगा, कैसे सरकार कैलकुलेट करेगी, मिनिमम मेरे को इतना अमाउंट मिलेगा नहीं मिलेगा, ये एक प्रॉब्लम बेस्ड यहां पे पॉइंट आता है। अब अगर मैं चौथी बात की बात करूं तो यहां पे बात करी गई है एक ग्रेच्युटी के बारे में एंड एक सुपर एनुएशन के बारे में। तो ग्रेच्युटी का मतलब क्या होता है? ग्रेच्युटी का मतलब ये होता है, सीधे तौर पे अगर मैं आपको सिंपल शब्दों में बताऊं कि मैं अगर एक सर, आ, सरकार सरकारी विभाग के अंदर ऐसा सरकारी नौकरी कर रहा हूं तो ग्रेच्युटी एक मेरा मेरे को ऐसा फायदा पहुंचाने वाली बात होती है। मैंने इतने टाइम काम करा, ईमानदारी से काम करा, अच्छे से काम करा, तो उसके लिए मेरे को एक रिवॉर्ड दिया जाता है। आ, मेरा पेंशन के अलावा, मेरी सैलरी के अलावा मेरे को एक रिवॉर्ड दिया जाता है, इसको बोला जाता है ग्रेच्युटी। तो इसका भी आपको फायदा मिलेगा। तो यहां पे यह भी बात रखी गई है। तो कुल मिला के अगर मैं बात करूं तो आपको फायदा पहुंचाने के लिए इस स्कीम में क्या फायदा मिलेगा? पहला, मेरे को 50% बेसिक पे का जो लास्ट मेरे 12 महीने के थे प्लस 25 साल मैंने अगर अपने सर्विस में दिए मेरे को मिलेगा। अगर सरकारी इंप्लॉय की अगर किसी की डेथ हो जाती है तो इमीडिएटली पेंशन का जो भी अमाउंट है 60% इमीडिएटली फैमिली को दिया जाएगा। तीसरी बात यह करी गई है कि यहां पे मिनिमम एश्योर्ड पेंशन का अमाउंट फिक्स कर दिया गया है कि अगर किसी इंप्लॉय ने 10 साल अपने दिए तो 10 10 साल दिए तो दस हजार रुपए मिनिमम आपको पेंशन के रूप में आफ्टर your retirement दिया जाएगा। तो अगर वीडियो पसंद आई है और ये pension scheme लागू हो जाने के बाद आ, कैसा आपके मन में पॉइंट ऑफ व्यू है, एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताइएगा कि क्या ये स्कीम लागू करना सरकार के द्वारा फायदेमंद होगा या नहीं होगा। जो ये पॉइंट्स मैंने आपको एक्सप्लेन करे हैं, इनफैक्ट जो सरकार ने ये पॉइंट रेज करे हैं और मैंने अपने शब्दों में बताए हैं, तो आपका क्या मानना है इस pension scheme को लेके, एक बार कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर बताएगा। साथ में लोगों को इस नई pension scheme के बारे में अवेयरनेस का जिम्मेदारी आप लोगों के वीडियो को शेयर करने के बाद में, और वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल मत जाइएगा। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you, धन्यवाद।